बारतिय इतियास ना जे युग क्रमों आपणने जानवा मले चे तेम आप सव जानों छो तेम वाईदिक युग पूर्वे सिंधुखिन नी संस्कृती लेके हडपिय संस्कृती थी शरू करीने प्राचिन भारत ना इतियास मा वाईदिक युग, अनुवाईदिक युग, महाकाव्यों नो युग अनुवाईदिक युग, अनुवाईदिक युग, अनुवाईदिक युग, युग, अनुवाईदिक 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 युग, पूरी करी अने चाल्या गया अंदर अंदर ना संगर्षो छेक सोल महाजन पदो ना युक्ती जे चाल्या आवता आता ये अईया पन कंटीनियूस जोवा मलेच जेंके मौर्यय युग ना छेल्ला समराट ब्रुहद्रत नी हत्याकरी ने पुष्यमित्र शुंग आवया पुष्यमित्र शुंगे शुंग वंश येलेके ब्राम्मन धर्म नो पुनर उद्धार करियो अने एना छेल्ला राजाने पन मारी नाखी कणवा उंशावयो एपची एज समय डक्षिन भारत मा आंध्र ने महराष्ट्र ना संयुक्त प्रदेश मा सात वाहन वंश ये शाशन करियो एटले के मौर्यय युग ने गुप्त युग नी वच्चे आपने जोहिये ची एके आंध्रनो सात वाहन युग पन छे औने एज रिते समकालीन जे छे ते राजवन्षो वाकाटक पल्लव औने आपने जोहिये शकीये ची के सात वाहनो पन छे आ बधामा साउथी महत्व जेने आपने आपी शकीये ते कुशाणों जे कुशाणों एज चीन ना कानस्व प्रांत मा थी आव्या हता बारत नी वायव्य सरहदेथी सरुकरीने ए युहेची नामनी जाती बारत मा प्रवेशी आ युहेची जाती नी एक साखा हती कुशाण, कनिश्क नो एक सवथी वधारे प्रतापी राजा हतो अने ए प्रतापी राजा पराक्रमी राजवी पन हतो चीन मा थी मध्य एशिया, इरान, अफगानिस्तान थाईने आ युहेची जाती ना लोको बारत तरप आव्या हता येवु इतियास कारो नो देची अक्सस नदी ना खिन प्रदेश मा तेवो सवप्रथम वस्या, आ जाती ना अहिया पांच विभागो पड़िया, अने दरेके पोत-पोतानी स्वतंत्र राज्यानी स्थापना करी, आमानी एक शाखा, एटले कुशाण शाखा तरीके ओलखाएची इस विशनना प्रारंभमा कुशाण वंशमा सवथी प्रथम राजा कुजूल कड़ फिसिस नामनो थाई गयो, आ बड़वान राजाये पांच जातियोंने एकत्रित करीने, हिंदनी सरहद पर, ग्रीक तथा शक पल्लोंने पराजय आपीने, भारतनी सरहद पर पोतानू रा अफगानिस्तान, सिंधू प्रदेश, सवप्रथम वगेरे मा सवप्रथम कुशाण होए पोतानी सत्ता स्थापी हती, कुजूल कड़ फिसिस ना अवसान बाद, तेनो पुत्र वीम कड़ फिसिस एप पिताना अपूर्ण कारियने आगल धपावी, पंजाब नो प्रांत ज जोरी जहीने, छेक बनार सुधी एप आगल पोँचो, अने पोताना कुशाण राज्यनी सीमा विस्तारी, वीम कड़ फिसिस नो शाषंकार सामन जरीते इस विसन पंचावन्थी, इस विसन इठो तेर सुधी नो मनाईची, वीम कड़ फिसिस बाद, इस विसन इठो तेर मा कनिश्क पहलो, जेने कुशान समराट कनिश्क पहलाना नामे पर ओलखवामा आवेच, ये गादी आवेओ, तेना पुर्व जीवन विशे बहु खास कई माहीती मलती नथी, परन्तु ते सक्तिशाली सेनापती हतो, अने एने उताना सामराज्यमा पीताना समयमा, सारोयो वह दिवती अनुभव पन प्राप्त कर्यो हतो, येने सामराज्य विस्तार करीने, पोताना सामराज्यमा अश्व गोष्ना उपदेश्ती बाउत धर्म स्मिकारीने, बाउत धर्मनों अंगी कार कर्यो हतो, अने तेने जे बाउत धर्मना प्रचारने प्रसार्मा, तेमाज सांस प्रश्कृतिक ख्षेत्रे, यलेके साहीत्य, कहला, ज्ञान, विज्ञान वगेरे ना ख्षेत्रे पन सारोय वविकास करे होतो. कनिश्कना आपने किटलाक विजयो तरफ जो द्रश्टी पात करिये, तो एमाना किटलाक बहुज मुख्य मुख्य ने आपने जोवानो प्रहत्न करीशू, यलेके अवलोकवानो प्रहत्न करीशू. काश्मीर पर नू आकरमन तेना जीवननो साउथी प्रथम अने महत्वनो बनाव गणीशकाई. तेना सासंकार दर्मियान प्रारंब मां काश्मीर जिती लईने त्या कुषान सामराज्य स्थाप्यू अने तेने लेके काश्मीर प्रदेश ने कुषान सामराज्यमा जोड़ केल्टी दिरूं। त्यां त्येले कनिश्कपूर्णामनूं अत्यारेते कन्सपूर्णामे ओलखाई छे, एकनिश्कपूर्णामनूं शहर नवुज वसावि, अने इस्विशननी अने चौथी सपरिशद, घर्लेके बहुत धर्मणी चौथी परिशद, पं काश्मीर मां त्य परिशद जे मलीती तेमा 400 थी वदू बहुद्दे साधुओ त्या एकत्रित थाया हता। कलहण नी कलहण नो सु प्रसिद्ध ग्रंत राज तरंगी नी कनिश्कना काश्मीरपर ना शाषन नू वरणन आपने आपेज। अने एक खुबज अधीक्रुत अने विश्वस्निय चे एटले आपने मानवुज रहिू के कुशान सम्राट कनिश्कना शाषन काश्मीर पर हतु। त्यार बाद तेने मघद उपर चड़ाई करी एनी साथे युद्ध करी होतो। पड़े राजवी आटली मोटी रकम हता आटली मोटी संख्यामा सोना महरो ए आपी शके तेमनो तो। इटले कनिश्के कहुँ काई वांधो नहीं तमें आटली नव लाख सोना महरो ना आपी शको। तो बवद्ध साधू गवतम बुद्धनू भिक्षा पात्र अने बवद्ध साधू अश्वग गोश जे कवी पण हता अने सारैवा संस्कृत ना लेखक पण हता। अने अमने आपी दो तो अमें तमने माफ करी देशू अने भगवान बुद्धनू भिक्षा पात्र अने महाकवी अश्वगोश ने लईने ते पुरुषपूर गयो। आवु विधान श्री अभिधम्म पीटक जे त्री पीटक मानो एक ग्रंथ छे त्री पीटक मा सुक्त पीटक, विनै पीटक अने अभिधम्म पीटक एम त्रन पीटकोनो जे समावेश्थाई छे त्रिवेनी संगम रूपे एम अभिधम्म पीटक मा निदान सुत्र नामना बुद्ध ग्रंथमा आ माहिती नो उल्लेक छे, एटले एने पण आपने अईतियासिक गणवीज रही। त्यार बाद चीन साथे नू युद्ध, ए पण एटलूज महत्वनू गणाईचे। ओतानी मात्रो भूमी कही सकाई, एवा कुशान सम्राट कनिशके चीन साथे पड़ युद्ध करी। अने सरहद पर आवेला चीन ना त्रण प्रदेशो याशकन, कास्कर अने खोतान ए त्रण प्रदेशो जीती ली दा। आथी चीन नो शहेंशा थोड़ गब्राई पड़ गए। अने कुशान सम्राट कनिशक साथे नामोशी बरी संधी करवी पड़े ये विश्तिती मा आवी गए। कुशान सम्राट कनिशके तो चीनी सहेंशा ओजे धारन करता हता एवोज इलकाब देव पुत्र नो पण ये धारन करियो। एटलूज नई, परन्तु चीनना सहेंशा पासे येनी राजकुमारी नू मागू पण करियो। के येनो हाथ मने आपो। मतलब के मारी साथे येने परनावो। एटले राजाये, चीनना राजाये ये मागणी नकारी दीदी परिनामे। फरिथी चीन साथे पड़ युद्धत मा उतरवुज पड़ी, एमा ए हार्यो हतो, इलेके कुशान समराट हार्यो। आम प्रथम वार कनिशकनो अही पराजे थहेलो आपने जोई सकियेज। परन्तु वीजीवार वीजय प्राप्त करी चीनना गणावदा प्रदेशो उपर कुशान समराट कनिशके कब जो मेलवयो हतो, एवु गणा चीनी यात्रालवो पड़ आ बाबतने नोधे छे। अने केटलाग चीनी सैनिकोने केदी बनावीने ए पोतानी राजधानी मा, पोताना सामराज्य मा ते लई गयो हतो। त्यार पच्छीनी साकेत, एलेका अयोध्यानी जीत, एपड एटलीज महत्वनी गणाईची। चीन अने तिबेट नी वच्चे जे प्रदेश आवेलो हतो, जेने आपने साकेत अत्वा अयोध्यानी नामे उलख्येची। केटलीक अईतियासिक अनुश्रूतियो मा जानवा मलेचे तेम अयोध्या उपर पण तेने जीत मेलवी हती। आम अयोध्याने पण पोताना सामराज्यानो एक भाग बनावी अने संतोष मान्यो हतो। ए पची एनुँ लक्षय एक शकक्षत्रपो साथे ना विजय मा जोवा मलेचे। कनिषके मथूराना सकक्षत्रपो साथे युद्ध करिय। अने ए प्रदेशों मा थी तेमनी बचेली ताकात ने पन तेने खलास करी। नाखी। त्याथी ते दक्षीन तरफ आवयो अने मालवा तथा गुजरात ना सकक्षत्रपो ने हरावया। आम तेनी लशकरी कारकीदी जोता स्पष्ट थाई छे के ते महान विजेता हतो, सफल सेनापती हतो, सामराज्य नो विस्तारवादी हतो, अने एरिते तेना विजैनी पताका ए दूर दूर ना प्रदेशों सुधी फेलायेली आपनने निहालवा मलेचे। तेना विजाल सामराज्य मा अनेक प्रदेशों नो समावेस्थाईचे। आप प्यलो एवो विदेशी सासक छे के जेननो सामराज्य उत्तरे छेक खेतांथी सरू करीने, दक्षिने छेक कंकन सुधी अने पस्ची में छेक खोरस्तांथी सरू करीने पूर्वमा छेक बिहार सुधी तेनी आ सामराज्य विस्तार नी हदो, अत्वा सरहदो आपनने जुवा मलेचे। कनीशक एक कुशल, साशक अने व्यवस्थापक पड़ हतोज, पोताना विशाल सामराज्य ना उत्तम वहिवट चलावा माटे, तेने सामराज्य नू पांच प्रांतों मा विभाजन करी। अने ये दरेक उपर सकक्षत्रपो, सकक्षत्र ते दरेक विभाग उपर एना हेड तरीके कार्यक्षम अने शक्तिशाई क्षत्रपो गवर्नरों नीम्या हता। कनिश्क ना सामराज्य नी कुल बे राजदानियों हती, प्रथम राजदानी पुरुषपूर ये हालनू पेशावर, जे मध्य एशिया अने उत्तर पस्चिम भारत ना भागो उपर साशन चलावा माटे राजदानी स्थापी हती, ज्यारे बीजी राजदानी तेनी मथूरा हती, जे मध्य भारत अने पुर्व भारत ना प्रदेशों नो वईवट त्यां थी ते संभालतो हतो। आम बे गोडे सवारी करनार आ विदेशी साशक कुशान समराट कनिश्क हतो एम चोकस कई शकाए। सारनातना कनिश्कना एक अभील एक उपरती एपन जानवा मले छे के कनिश्के मघदना विस्तारमा खरपल्लान अने वनस्परने महाक्षत्रप तरीके नियुक्त कर्या हता। तेना उत्तरी सामराज्यमा दंड नायक तरीके लाल अने महाक्षत्रप तरीके वेस्यासी अने लियानी नियुक्त करी हती। इत्यासकार विंसंट ए स्मीथ ना जनाव्या मुझब महाराष्ट्रप नो क्षत्रप एलेके गवर्नर नहपान हतो अने उज्जैन नो क्षत्रप एलेके गवर्नर चस्टन हतो। कनिश्कना सामन्तो तरीके ज तेओ आ प्रांतो नो वहिवट करता हता। जेमने आगल जता आपने जानिये छे तेम नहपान अने चस्टने पन पोतानू स्वतंत्र राज्य स्थापवानी पेर्वी करी हती। त्यार पची आपने जोईए तो एनी सांस्कृतिक सिद्धियों पन खुब ज अनेरी अनूपम छे। बउद्य सादू अश्वगोष ना प्रभावती अने उपदेशती कनिश्के बउद्य धर्म अंगी कार कर्यों हतो इलेके स्विकार्यों हतो। ते तेने बउद्य धर्मना प्रचार ने प्रसार मा जे योगदान आपी जे प्रदान करी यने कारणे तेने इतियास मा बी जा अशोक तरीके ओलखवामा पन आवेज। बउद्य धर्मना अंगी कार करया पछी अशोक नी जेम तेने जुना, स्थूपो, विहारो अने चैतियो नी मराम मत इलेके रिपेरिंग करावियो हतो। केटलाक नवा स्थूपो अने विहारो पन एने बंधाविया हता। आम एने पोतानी राजधानी मा इलेके पुरुषपूर मा तो 400 फूट उंचो अने तेर मजलावालो लाकडा माथी बनावेलो एक भव्यस्त अने आकरशक स्थूप बनावे हतो। खुबज फेलावो करीने बौध धर्मा मा एक अनोखु स्थान इरेने प्राप्त करीव हतो। कनिशके बौध धर्ममा प्रवेशेला केटलाक मत मतांतरोंने दूर करवा। काश्मीर मा आवेला कुंडली का विहार मा पार्श्व नामना बौध साधूनी सलाथी। वसु मित्र नामना बौध आचारियना अध्यक्ष पदे चोथी धर्म परिशद। युले के चोथी बौध धर्म परिशद नू आयोजन करियो हतो। जेमा पान्सोज येटला बौध साधू आजर रहाता। खुब चर्चावी चारणा आ चोथी बौध धर्म परिशद मा थाई हती। अने अन्ते महावी भाषा नामना ग्रंथनू आलेखन करायू हतू। येटले के येनी रचना करवामा आवी हती। कनीशके महायान संप्रदाय अपनावयो। केमके आज बौध धर्म परिशद मा मत मतांतरों ने दूर करवामाटे हीनियान अने महायान एम बे पंथो पड़्या मतलग के बौध धर्मना बे संप्रदायों अलग-अलग थाया। कनीशके एमाथी महायान संप्रदाय अपनावयो खतो। एनी साथेज महायान संप्रदाय ना मत मुझब बौध धर्मनी पूजा आराधना वगेरे शरू थाय। कनीशके पोते पन बौध गवतम बुद्धनी अनेक सुन्दर आकर्षत अने आबे हुब प्रतिमाओ बनावडावी अने ये मुर्तियोंनु स्थापन करवा माटे केटलाक चैतियों अने विहारो पन स्थापया। बौध साधुओने रेवा माटे विहारो अने मनी पूजा आराधना माटे चैतियोंनु स्थान बौध धर्ममाँ गणू महत्वनू महायन संप्रदाई मा गणाये छे। आम कनिश्क पोते बौध धर्मी होवा छता बी जा धर्मो इलेके हिंदू धर्मा, जैन धर्मा वगेरे प्रते खुबज उदार हतो, सहिश्नु हतो, एनी पर इतियासकारो ए नोध लिधी छे। तेथी बौध धर्मी उप्रत तेने बीजा अशोक तरीके पालेज अने ओल खावेज। खासकरीने कनिश्कमा चंद्रगुप्तम मौर्यनी बहद्दूरी अने शौर्यजबन जोवा मलेज। जारे समराट प्रियदर्शी अशोक नी आपनने एमा धर्म प्रियता पन जोवा मलेज। एटले शूर्यवेर्ता अने करूणा एनी पोतानू महत्व आबनने एने आपेला विशेश्णों माथी प्रगट थया वगर रहतू नथी। साहित्यमा पन एने गणू योगदान आपिय। खासकरीने एना राज दर्बार मां त्रन थी चार मोट्टा बउद आचारियों एने अलंकरूत करता हाता। मतलबके दर्बार ने शोभावता हाता। एमा पार्श्व, वसुमित्र, अश्वगोष वगेरेनों समावेश थाईचे। आ त्रने मोट्टा बउद आचारियों हता के जमने अनेक पुस्तकोनू अने घ्रंथोनू सर्जन करियों हता। अश्वगोष नी वाद करिये तो एक कवी पण हतो, लेखक पण हतो, संस्क्रूतनों महाविद्वान हतो, नाट्यकार हतो, संगीत अगन हतो, डार्शनिक इलेके फिलोसोफर पण हतो, अने बुद्ध धर्मनों प्रचारक पण हतो। येने बुद्ध चरित्रम, संदरानंद, सुत्रालंकार, सारीपुत्र, प्रकरण, वगेले कृतियों नी रचना करीने बुद्ध धर्मना साहित्यने खुबज सम्रुद्ध बनाविव हतो। नागार्जुन ए, विस जेटला बुद्ध ग्रंथो लख्या हता। बुद्ध साधून नागार्जुन पन एटलोज मोटो विद्वान हतो। तेमा मध्यमिक सुत्र, पराजना पारमित्र सुत्र, विशेश जानिता ग्रंथो नागार्जुन नाचे। आसिवाई, तेना दर्बारने चरक मुनी पन शोभावता हता। आयूर्वेद ना तेवो भिश्मपिता मह गणाईच। मतलब के आयूर्वेद शास्त्र नो आरंब चरक मुनी थीत थाईच। एमने जे चरक सहीता नामनो ग्रंथ लख्यो हतो, एतो एटलोवदो मुल्यवान छे। के आजे पन आयूर्वेद उन्वर्सिटियों मा अभ्यास करता तमाम विद्यार्थियों एनो अभ्यास उंडान पुर्वक अने तलस परशीरीते करेच। आ चरक सहीता मा बेहज्यार जेटला वनस्पती अउशदियों नो उल्लेक छे, मात्र उल्लेक न थी, पड़े ए वनस्पती अउशदियों क्या थी, केवई ओलक थी मले छे, हिमाले ना उत्तूंग शिखरो अने एनी तलेटी मा आवेला व्रुक्षो वनराजियों मा थी क्या-क्या थी मले छे, एना वनराजियों मा थी क्या-क्या थी मले छे, ए नो उल्लेक एमा छे, भारतना जंगलो अने हिमाले परवतनी तलेटी अने एना डुणाओ पर आवेला वनरा जियो मा केट केटली सम्रुद्धी भरी छे एनो उल्लेक आपने चरक सहीता मा थी मले छे एटले एरीते चरक सहीता ए आयुरुवेदिशास्त्रनु गणू मुल्यवान पुस्तक छे एम अवश्य कही शकाए कनिशक सहीत्य उपरांत कलानो पुषक अने प्रेरक अतो एना समयमा शिल्प कलाने वेग मले गांधार शैलीनी कलानी शरुवात्ते गांधार शैलीमा ग्रीक अने हिंदू कलानो सुभक समन्वै सधायो छे कनिशक ना समयमा अनेक बउद्ध अने जैन मुर्तियो जे मलियावी छे ते अनेक प्रकारे उत्तम छे एनी सोभा एनी अलंकृत्ता अने एनी एनू सुषोभन एनी चमक बदूज खरेखर आकर्षक अने दर्शनीय छे खासकरीने कनिशके मथूरामा चैतियो मठो विहारो बंधावीने ए नगरीने सुंदर रिते शनगारी हती कनिशकना समयमा अनेक बउद्ध ने जैन मुर्तियो पण मलियावी छे पेशावर नजिक हमना जा अपने उल्लेक करो तेम चारसो पूट उन्जो ने तेर मजलावालो लाकडा माथी बनावेलो स्तूप एतो जाने के भारतनी एक अजाईबी जेवी गटना चे खासकरी ने शिल्पकला उपर विदेशी शिल्पियों नी असर आपने खुब जोवा मलेचे ते शक समवत नो प्रवर्तक हतो इस विशन इठो तेरनी साल के जारे तेनू राज्या रोहन थायेतू ते आथी शक समवत नो एने प्रारम करियों तो आम तेनी समगरिते कारकिरदी जोता जे जनाई छे के तेने विशाल सामराज्यनू सरजन करियो ते बउद धर्मनों समरक्षक अने प्रचार कतो तेने गांधार कलाने आश्वयापी शक समवतनो प्रवर्तक गणायो आम भारतिय इतियास मा कनिश्कनू नाम सदाए उज्वल अने अमर रेशे अस्तू जैहिन